Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज मैं आप सभी के लिए बहुत ही आसान और इजी नुस्खा लेकर आई हूँ, जिसे आप आसानी से पुराना से पुराना दाद खाज खुजली से छुटकारा पा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, यदि आप पुराना से पुराना दाद खाज खुजली से परेशान हैं, इस तरीके से आपका शरीर में हो गया है दाद खाज खुजली, वो आप जितना भी मेडिसिन कर रहे हैं, लगा रहे हैं, ठीक नहीं हो पा रहा है, तो आज का मैं नुस्खा जो आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही इफ़ेक्टिव और आसान नुस्खा है, जिसे आप आसानी से दाद खाज खुजली को जड़ से ख़त्म कर सकते हैं। यकीन मानिए, आप यदि दो से तीन दिन ही इसे ट्राई करते हैं तो दांत खाज खुजली को जड़ से ख़त्म कर सकते हैं। इतना इफ़ेक्टिव और आसान नुस्खा है जिसे आप आसानी से सिर्फ किचन के सामान से ही आप दांत खाज खुजली को जड़ से ख़त्म कर सकते हैं। फ्रेंड्स, जब दांत खाज खुजली हो जाती है तो हमें काफ़ी परेशान होती है। आज मैं आपके साथ बहुत ही आसान नुस्खा शेयर कर रही हूँ जिससे आप आसानी से दांत खाज खुजली को आप जड़ से ख़त्म कर सकते हैं। फ्रेंड्स, हल्दी हल्दी गुणों से भरपूर है, औषधीय गुणों से भरपूर है। जी हाँ दोस्तों, हल्दी जो है औषधीय गुणों से भरपूर है। हल्दी के कई सारे बेनिफिट्स है, कितने सारे फायदे हैं, अलग-अलग तरीके से प्रयोग किया जाता है अलग-अलग बीमारियों पे। लेकिन क्या आप जानते हैं कि हल्दी से आप दाद खाज खुजली को, Fungal infection को जड़ से ख़त्म कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, घाव को भरने में Fungal infection, फोड़े फुंसी, दाद खाज खुजली को जड़ से ख़त्म करने में बहुत ही असरदार होता है यह हल्दी। हल्दी गुणों से भरपूर है, औषधीय गुणों से भरपूर है। इसका जितना मैं फ़ायदे बताऊँ उतना कम है, इतना गुणवान है यह हल्दी। हल्दी से हम कई बीमारियों को दूर कर सकते हैं, कई बीमारियों से लड़ सकते हैं, छुटकारा पा सकते हैं। जहाँ तक कि सर्दी खांसी जुकाम को भी जड़ से ख़त्म करता है यह हल्दी। इतना गुणों से भरपूर है यह हल्दी। दांत खाज खुजली को जड़ से ख़त्म करने के लिए हल्दी हमें कैसे प्रयोग में लाना है, तो चलिए हम आपको बताते हैं। फ्रेंड्स, आपको लेना है गांठ वाली हल्दी, यानी कि आप जैसे मार्केट से पाउडर जो पैकेट आता है वो हल्दी आपको और परेशानी को बढ़ा देगी, Fungal infection को, इसलिए आप गांठ वाली हल्दी लें। उसे आप अच्छी तरीके से ग्राइंडिंग कर लें, एक जार में महीन हो जाना चाहिए। उसके बाद आप चाहे तो इसे ऐसे ही आप लेप बनाकर तैयार करके उसे लगा सकते हैं, या थोड़ी सी नारियल तेल लें और उसमें इसको अच्छी तरीके से मिला लें और जहाँ पर भी दांत खाज खुजली है उस स्थान पे लेप लगाएं, थोड़ी सी रब करें, हल्का सा करना है ताकि दांत खाज खुजली में परेशानी ना हो। उस तरीके से दो से तीन बार करेंगे, यकीन मानिए दांत खाज खुजली बहुत जल्दी आराम होता है। यदि आप रेगुलर करते हैं तो जड़ से ख़त्म हो जाता है। जी हाँ दोस्तों, आप एक बार ट्राई कर सकते हैं और दांत खाज खुजली से छुटकारा पा सकते हैं। जो लोगों को सर्दी खांसी जुकाम हो गया है उनके लिए भी हल्दी काफ़ी काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। आप चाहे तो गर्म दूध में थोड़ी सी हल्दी एक चुटकी लेना है, ज़्यादा नहीं, आधा चम्मच के बराबर में, और हल्दी को दूध में अच्छी तरीके से उबाल लें और गर्मा गर्म सुसुम यानी कि गुनगुना पीने से बहुत जल्दी सर्दी खांसी में आराम मिलता है। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, जितना हो सके इस वीडियो शेयर करें ताकि इसका फ़ायदा और लोगों को भी मिल सके। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि हमारा जो भी न्यू वीडियो है उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। मिलती हूँ अगले न्यू वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। और जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को हिट करें ताकि हमारा जो भी न्यू वीडियो है उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल पाएगी और हमारा वीडियो को आप सबसे पहले देख सकेंगे। नमस्कार, thanks, thanks for watching, नमस्कार।